नमस्कार दोस्तों, Manu's creative garden में आपका स्वागत है। तो आज मैं आई हूँ मेरठ में बेगम पुल पर प्रदीप नर्सरी पर और ये मेरी विंटर की पहली शॉपिंग है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अक्टूबर के महीने में हमें कौन-कौन से ऐसे फ्लावरिंग प्लांट्स ख़रीदने चाहिए और किस तरह के प्लांट्स हमें नहीं ख़रीदने चाहिए ताकि विंटर में हमारा गार्डन फूलों से भरा रहे और पूरे विंटर हमें उन प्लांट्स से ढेरों फूल मिलते रहें। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी ये बेगोनिया प्लांट्स है और काफ़ी खूबसूरत ये विंटर का प्लांट्स है और इस प्लांट्स में एक खूबी ये है कि इसकी कटिंग बड़ी आसानी से लग जाती है। अगर आप ये एक प्लांट्स घर लेके जाएंगे तो कई सारे प्लांट्स आप इससे बना सकते हैं, यानी विंटर में आप इससे ढेरों प्लांट्स बना सकते हैं। और इसके रेट इन्होंने फोर्टी फाइव रेट इसके बताए हैं और इसमें कई सारी वैरायटी हैं। एक ग्रीन वैरायटी भी है जिसकी लीव्स ग्रीन होती हैं और ये मैरून कलर की जो लीव्स होती हैं ये वो वैरायटी है, वो थोड़ा कॉस्टली पड़ती है, उसका रेट सिक्सटी है और ये फोर्टी फाइव और बहुत ही प्यारा प्लांट्स है और तो इसे आप विंटर के लिए ज़रूर बाई कीजिए। और दूसरा है ये मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड में भी काफ़ी सारे कलर्स इनके यहाँ हैं और कहीं-कहीं मुझे ये जाफरी मैरीगोल्ड है जो वो भी नज़र आ रहा है और इन सब का रेट थर्टी फाइव इन्होंने बताया है और काफ़ी अच्छे और हेल्दी प्लांट्स हैं। लेकिन दोस्तों आप वही प्लांट्स खरीदिए जिन पर कलियां आई हुई हों या कलियां आनी शुरू हों, क्योंकि थोड़े दिन फूल आकर फिर ये डल सा हो जाता है ये प्लांट घर जाकर, तो आप वही प्लांट खरीदिए कि जिन पर फूल ना आए हों। और दो तीसरा है दोस्तों ये क्रिस्थिमम शेवंती गुलदावदी, ये मिनिएचर वैरायटी है और इन्होंने 200 इसके रेट बताए हैं क्योंकि काफ़ी हेल्दी प्लांट्स है और कलियां देखिए आप कितनी भर के इस पे कलियां आई हुई हैं और काफ़ी सारे कलर हैं, कोई गिनती इनके कलर की नहीं है। जो ये क्रिस्थिमम है विंटर का सबसे अच्छा प्लांट्स है दोस्तों और इसको भी आप बाय कर सकते हैं। 200 इसके रेट्स इन्होंने बताए हैं। फिर ये स्पाइडर प्लांट्स है और फिर ये एट्टी एट्टी रुपीज़ में इन्होंने स्पाइडर प्लांट्स के रेट्स बताए हैं। और ये देखिए दोस्तों ये ऑर्नामेंटल चिली है और फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ इनके रेट हैं। फिफ्टी में एक पोट है प्लांट सही, तो काफ़ी अच्छे रेट हैं इसके चिली प्लांट के। और ये कोलियस हैं, कोलियस थर्टी फाइव में है, थर्टी फाइव रेट है इसके। और ये इम्पेशंस का प्लांट है और इसमें दोस्तों हाइब्रिड भी है, ड्वार्फ वैरायटी भी है, वेरीगेटेड वैरायटी भी है इसकी। और इसके इन्होंने एट्टी रुपीज़ इसके रेट्स हैं और इसके बाद ये देखिए दोस्तों, कैलन कोई का हाइब्रिड कैलन कोई है और ये हाइब्रिड विन का है। थर्टी फाइव इन्होंने इसके रेट बताए हैं भैया ने। थर्टी फाइव में एक प्लांट ये हाइब्रिड विनका का काफ़ी अच्छे प्लांट हैं, हेल्दी प्लांट हैं ये। और इसकी सीडलिंग मुझे कहीं नज़र नहीं आई हाइब्रिड विनका की। और इसके बाद ये कोलियस हैं, कलरफुल काफ़ी सारी वैरायटी है कोलियस की। और थर्टी फाइव में रुपीज़ में काफ़ी अच्छे ये मुझे इसके रेट लगे। और ये ऑर्नामेंटल चिली हैं और इसके बाद ये सिलोशिया हैं जिसे मुर्गा फूल भी कहते हैं और इनके रेट भी थर्टी फाइव बताए। और ये जरबेरा जरबेरा इन्होंने एट्टी रुपीज़ का एक प्लांट बताया है और काफ़ी अच्छे और हेल्दी प्लांट्स हैं। विंटर के लिए दोस्तों आप ये बाई कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे प्लांट्स हैं। पिटूनिया के भी थर्टी फाइव रेट हैं और ये इंग्लिश आईवी है। काफ़ी अच्छी ये हैंगिंग बास्केट प्लांट्स है और काफ़ी अच्छे मुझे इसके रेट लगे। फिफ्टी रुपीज़ में तो काफ़ी अच्छी है ये इंग्लिश आईवी और इसकी हैंगिंग बास्केट बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। और ये इधर देखिए दोस्तों, ये थर्टी फाइव का ये साल्विया है। तो विंटर में आप साल्विया का प्लांट ज़रूर लीजिए दोस्तों, काफ़ी अच्छे इस पर फूल आते हैं रेड कलर के। और फिर इधर ये फिर से शेवंती है और टू हंड्रेड रेट हैं इनके भी दोस्तों। और मिनिएचर वाली ये गुलदावदी है और काफ़ी सारी इस पर कलियां आई हुई हैं। और फिर से ये कैलन कोई के प्लांट हैं, ये इन्होंने एट्टी एट्टी रुपीज़ के बताए। और काफ़ी अच्छे और हेल्दी प्लांट्स ये मुझे लग रहे हैं, कलियां भी काफ़ी सारी आई हुई हैं। इधर ये सब कैलन कोई के प्लांट्स हैं और मुझे ये काफ़ी अच्छे और हेल्दी प्लांट्स लगे। ये देखिए दोस्तों, ये इधर ऑर्नामेंटल प्लांट्स हैं और ये इधर पॉन्सेटिया की काफ़ी वैरायटी है इनके पास और ये कैक्टस हैं। और कैक्टस में आप फ्लावरिंग देखिए दोस्तों, कितना प्यारा कलर है और क्या बात है नेचर की। भाई नेचर सच में ही मतलब दिल खुश हो जाता है दोस्तों इस तरह के चीज़ें देखकर। कैक्टस के फूलों को देखिए आप, कितने प्यारे फूल हैं और 500 इनका रेट है। 500 के इन्होंने ये बताए हैं, काफ़ी कॉस्टली भी हैं। और ये पॉन्सेटिया का प्लांट है और इनकी आप खूबसूरती देखिए। और ये 350 के बताए हैं, यानी साढ़े तीन सौ का इन्होंने एक प्लांट बताया है। और कॉस्टली भी है, थोड़ा आप रुक जाइए, अभी ये बाई मत कीजिए थोड़ा, और नवंबर के लास्ट में आप बाई कर सकते हैं। और क्योंकि थोड़ा रेट भी इनके कम हो जाएंगे और अब पूरे इनके कॉस्टली मुझे लगा जहाँ तक कि। और काफ़ी सारी वैरायटी वैरायटी हैं, वेरीगेटेड भी हैं। और दोस्तों समर में इनकी जो लीव्स होती हैं उसका कलर ग्रीन हो जाता है और फिर ये विंटर में आते आते रेड हो जाता है।
और अब देखिए दोस्तों, ये विंटर की सीडलिंग, तो ये सबसे ज़्यादा मुझे पसंद है और हर साल मैं सीडलिंग ही सबसे ज़्यादा बाई करती हूँ दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर पिटूनिया है, मैरीगोल्ड है और कैलेंडुला है, डेंथस है, साल्विया है, वर्बीना है। दोस्तों आप ये आ, हर तरह की सीडलिंग चार चार पाँच पाँच प्लांट्स जो भी जितने भी आपको चाहिए आप खरीद सकते हैं और टेन टेन रुपीज़ में इनकी रेट है, तो काफ़ी सस्ते हैं और बस इनके साथ थोड़ा मेहनत है दोस्तों, इनकी थोड़ा परवरिश हमको अच्छे से करनी पड़ती है और काफ़ी अच्छे ये प्लांट्स बन के तैयार हो जाते हैं क्योंकि उन्हें हम फर्टिलाइज़र वगैरह अपने अनुसार अच्छे से देते हैं तो काफ़ी हेल्दी ये विंटर में प्लांट्स बन के तैयार होते हैं। तो आप इनकी सीडलिंग ज़रूर बाई कीजिए दोस्तों, काफ़ी सारी सीडलिंग बाई कीजिए और इससे आपका गार्डन पूरे विंटर फूलों से भरा रहेगा और हर तरह की इनके पास है सीडलिंग। ये गजानिया है, पिटूनिया है, डेंथस है, पेंजी है और पेंजी दोस्तों जिस पर तितली जैसे कलरफुल फ्लावरिंग होती है, काफ़ी सारे कलर होते हैं उसमें। और पेंजी के रेट इन्होंने थोड़ा सा ज़्यादा बताए हैं, यानी ट्वेल्व रुपीज़ में एक सीडलिंग इन्होंने बताई है। और ये देखिए दोस्तों, इधर ये डेहलिया के हैं, डेहलिया के भी रेट वही हैं टेन रुपीज़। तो काफ़ी अच्छे ये हेल्दी सीडलिंग हैं दोस्तों और आप विंटर में सीडलिंग ही खरीदिए, क्योंकि अगर हम ये फ्लावरिंग प्लांट्स मतलब जिन पर फूल आए हुए होते हैं वो प्लांट्स हम खरीद कर घर ले जाते हैं तो 15-20 दिन उन पर फ्लावरिंग होती है अच्छे से और फिर वे प्लांट्स डल से होने लगते हैं। तो आप सीडलिंग खरीदेंगे तो वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। मेरा तो अनुभव यही है कि आप सीडलिंग विंटर के लिए काफ़ी सारी बाय कीजिए और आपका गार्डन पूरे विंटर फूलों से भरा रहेगा। और यहाँ देखिए दोस्तों, ये पेंजी है और फिर से ये गजानिया है और इसके बाद मैरीगोल्ड है और पेंजी भी आप विंटर के लिए ख़रीद सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत इस पर फूल आते हैं। जितना इसे सनलाइट मिलेगी उतना ज़्यादा इस प्लांट पर फ्लावरिंग होगी और काफ़ी सारे कलर इसमें होते हैं। और ये डेंथस की है, इसमें भी अनगिनत कलर होते हैं दोस्तों। और इधर ये साल्विया है, साल्विया भी विंटर का बहुत अच्छा प्लांट्स है। पिटूनिया, साल्विया, गजानिया, वर्बीना और डेंथस और बिगोनिया, काफ़ी सारे विंटर के ऐसे प्लांट्स हैं दोस्तों। आप सीडलिंग खरीद कर ले जाइए और बिल्कुल जीरो बजट में मानिए आप कि टेन रुपीज़ का आता ही क्या है, जीरो बजट में आपका विंटर का गार्डन तैयार हो जाएगा।
और ये देखिए दोस्तों, ये पॉन्सिटिया के प्लांट हैं और कितना कलरफुल ये कलर ऐड करते हैं, लेकिन मुझे थोड़ा ये कॉस्टली लगे। तो अभी थोड़ा आप इनको रुकिए बाय करने से, अभी मत खरीदिए। थोड़ा रेट थोड़ा इसके डाउन हो जाए तो आप इन्हें ख़रीद सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों, कितनी सारी सीडलिंग है और और यहाँ पर कुछ मुझे वेजिटेबल्स प्लांट की सीडलिंग भी नज़र आई है, बैंगन के हैं। बैंगन के हैं, ऑर्नामेंटल चिली के भी यहाँ पर सीडलिंग हैं और ये भी सब टेन टेन रुपीज़ में हैं। और काफ़ी सारे अच्छे यहाँ पर सीडलिंग हैं, जरबेरा के हैं दोस्तों और काफ़ी सारी हैं। आप विंटर के लिए काफ़ी सारी यहाँ से बाय कर सकते हैं और बिल्कुल ज़ीरो बजट में आपका गार्डन विंटर का अगर आप तैयार करना चाहते हैं तो तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी लाइक करें, शेयर करें। Thanks for.